नगर परिषद kalka Pinjore में विकास का सफर धीमा है और घोटालों में तेजी के आम आदमी पार्टी की मीटिंग में लगाए आरोप, विरोध करने की भी दी चेतावनी। आम आदमी पार्टी की मीटिंग लोहगढ़ गाँव में आयोजित की गई थी, जिसके बाद आप पार्टी के नेताओं ने kalka शहर की गौशाला का दौरा कर kalka में गौ संरक्षण के नाम पर हुए भारी घोटाले के आरोप लगाए। साथ ही नगर परिषद kalka Pinjore में भी विकास का पहिया धीमी गति से घूमने और घोटालों में तेजी करने के भी आरोप विभाग और मौजूदा सरकार पर लगाए हैं। आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया कि मौजूदा सरकार में सरकार की नाक के नीचे बड़े बड़े घोटाले हो रहे हैं, लेकिन घोटाले करने वाले मौजूदा सरकार से संरक्षण प्राप्त लोग हैं, इसलिए सरकार भी आँखें मूंद लेती है। जनता से भारी भरकम टैक्स वसूले जा रहे हैं और सुविधाओं के नाम पर ठेंगा दिखाया जा रहा है। यह आरोप आम आदमी पार्टी नेता रंजीत उप्पल ने लगाए हैं। उन्होंने चर्चा के दौरान बताया कि kalka Pinjore नगर परिषद की बात करें तो विकास का पहिया धीमा और घोटालों में काफ़ी तेजी है। उन्होंने बताया कि नगर परिषद में आवारा पशुओं की संरक्षित करने के लिए ग्रांट जारी की गई, जिसको अधिकारियों की मिलीभगत से सही जगह लगाने की बजाय खुर्द-बुर्द करने के भी आरोप लगाए। इस मौके पर आम आदमी पार्टी के नेता रंजीत उप्पल ने बताया कि उन्होंने गौशाला kalka का दौरा किया था, जिसमें सारी जानकारी एकत्रित की गई। रिकॉर्ड में लगभग बासठ गोवंश गौशाला के सुपुर्द किए गए, जबकि कमेटी के रिकॉर्ड के अनुसार यह संख्या चार से पाँच गुना के लगभग की गई है। नगर परिषद से भी इसका रिकॉर्ड एकत्रित किया जाएगा, क्योंकि यह एक भारी घोटाला है। आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं समाजसेवी रंजीत उप्पल ने बताया कि हाल ही में नगर परिषद की मीटिंग में बजट पास किया गया। बेहद अफसोस की बात है कि जिस मीटिंग में चुने हुए नुमाइंदे यानी पार्षद और प्रशासनिक अधिकारी मौजूद हैं, वहीं भाजपा के पदाधिकारियों का वहीं मौजूदगी असंवैधानिक एवं संदेह के दायरे में है, क्योंकि ये मीटिंग परिषद की थी, ना कि भाजपा कार्यकर्ताओं की। अगर भविष्य में ही प्रथा जारी रही तो आम आदमी पार्टी इसका विरोध करेगी और इसका घोर विरोध करेगी। और इसके दौरान इस उनके साथ गुरचरण सिंह, कैप्टन अमरजीत सिंह, मक्खन सिंह, कमल सिंह, बाबूराम आदि मौजूद रहे।
हम गौशाला के अंदर आज पूछना आए, पूछने आए हैं कि यहाँ जो गऊ इन्होंने छोड़ी गई है वो कितनी गऊ छोड़ी है। जो आज ऑन ए रिकॉर्ड हमें पता चला है कि 62 गौशाला इन्होंने यहाँ गऊओं को छोड़ा है, जो कि इन्होंने कमेटी घर के अंदर ऑन रिकॉर्ड दिखाया है, वो बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड दिखाया है। ये बहुत बड़ा घपला है और इस घपले को, इस स्कैम को ये मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि इतना पैसा इन्होंने खाया है, वो पैसा कहाँ गया जो इन्होंने वहाँ दिखाया है। और ऑन ए रिकॉर्ड यहाँ 62 जो गऊओं इन्होंने वहाँ छोड़ी है, बाकी गऊओं इन्होंने कहाँ छोड़ी है। मैं चेयरमैन साहब से और जो वहाँ के परिषद है उनसे पूछना चाहता हूँ।
मैं ये पूछना चाहता हूँ चेयरमैन साहब को कि जो इन्होंने मीटिंग बुलाई और मीटिंग के अंदर इन्होंने बजट पास करा। बजट जब पास करा तो ये मीटिंग क्या काउंसलरों की थी कि जहाँ बीजेपी की थी? वहाँ बीजेपी के जो नुमाइंदे थे वो वहाँ बीच में बैठे थे, बीजेपी के जो अहदेदार थे वो वहाँ बीच में बैठे थे। तो मेरा कहना चेयरमैन साहब को पूछना ये है कि ये मीटिंग उन्होंने काउंसलर में काउंसलर की बुलाई बुलाई थी या फिर बीजेपी की थी? उसमें से आगे से अगर जो भी मीटिंग हो तो मेरा मानना है कि जो मीटिंग के अंदर है वो तो इनवाइटेड लोग ही जा सकते हैं। अगर इन्होंने बुलाना है तो मीडिया वाले जा सकते हैं, जहाँ वहाँ काउंसलर मीटिंग में जाते हैं। जो पार्टी के नुमाइंदे हैं वो पार्टी के नुमाइंदे या पार्टी के अहदेदार हैं वो मीटिंग में ऐसे नहीं बैठ सकते जैसे इन्होंने बैठा रखा था कल। ये सरासर गलत है। हम आम आम आदमी पार्टी इसकी घोर निंदा करती है और इसका विरोध करती है।